आपका हमारे चैनल Naval IT Studio में। तो दोस्तों चलिए स्टार्ट करते हैं आज का क्लास। तो आज का हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है, इंटीग्रेटेड सर्किट किस पीढ़ी के Computer में प्रयोग किया गया था? जो आईसी होता है इंटीग्रेटेड सर्किट, जिसका आविष्कार जे एस किल्बी ने किया था, इसका उपयोग किस पीढ़ी में किया गया था? फर्स्ट जनरेशन में, सेकंड जनरेशन में, थर्ड जनरेशन में या फिर फोर्थ जनरेशन में? तो आईसी का उपयोग किया गया था आपका थर्ड जनरेशन में। क्वेश्चन नंबर वन का सी नंबर ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट होगा। आईसी का प्रयोग किया गया था थर्ड जनरेशन में। फिर हम बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर टू, जो कि है इनमें से कौन सा भारत का सुपर Computer है? भारत का सुपर Computer इनमें से कौन सा है? ए नंबर ऑप्शन है परम, बी नंबर ऑप्शन है अनुपम, सी नंबर ऑप्शन है पेस और डी नंबर ऑप्शन है ऑल ऑफ the above. तो करेक्ट आंसर क्या होगा? इंडिया का सुपर Computer इनमें से कौन सा है? परम है, अनुपम है, पेस है या फिर उपयुक्त सभी? तो इनमें से देखिए परम, अनुपम, पेस ये तीनों इंडिया का सुपर Computer हैं। तो all of the above option correct हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर टू का डी नंबर ऑप्शन करेक्ट होगा, ऑल ऑफ the above. फिर है क्वेश्चन नंबर थर्ड, जो कि है एआई यानी आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के जनक कौन है? आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस यानी होता है कृत्रिम बुद्धि, तो इसके जनक कौन है? ए नंबर ऑप्शन है Blaise Pascal, B number option है Charles Babbage, C number option है जॉन एमकॉर्थी और डी नंबर ऑप्शन है जैक किल्बी। तो करेक्ट आंसर क्या होगा? ए यानी आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के जनक कौन है? तो इसके लिए आपके जॉन एम कॉर्थी जो हैं कि आपके आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के जनक हैं। फिर एक क्वेश्चन नंबर फोर जो कि है Computer किस भाषा को समझता है और उस पर कार्य करता है? Computer जो होता है वो किस भाषा को समझता है और उस पर कार्य करता है? तो ए नंबर ऑप्शन है मशीनी लैंग्वेज, बी नंबर ऑप्शन है high level language, C number option है एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर और डी नंबर ऑप्शन है सिस्टम प्रोग्राम। तो Computer किस भाषा को समझता है? तो बताइए आप लोग करेक्ट आंसर क्या होगा इसके लिए। तो देखिए जो Computer होता है ना, Computer केवल मशीनी लैंग्वेज को समझता है। जो भी हाई लेवल लैंग्वेज में प्रोग्राम लिखे जाते हैं उनको क्या होता है, कंपाइलर या फिर इंटरप्रेटर के द्वारा उसको कन्वर्ट करके लो लेवल लैंग्वेज के रूप में Computer के द्वारा समझा जाता है, यानी मशीनी लैंग्वेज के रूप में Computer के द्वारा समझा जाता है। फिर है क्वेश्चन नंबर फाइव, एक ट्रांसलेटर क्या होता है? तो ट्रांसलेटर क्या होता है आपका? ए नंबर ऑप्शन है system software, B number option है application software, C number option है हार्डवेयर कंपोनेंट और डी नंबर ऑप्शन है इनपुट डिवाइस। तो ट्रांसलेटर क्या होता है आपका? ट्रांसलेटर एक प्रकार का सिस्टम सॉफ्टवेयर होता है। क्वेश्चन नंबर फाइव का ए नंबर ऑप्शन करेक्ट होगा। सिस्टम सॉफ्टवेयर के अंतर्गत रखते हैं हम ट्रांसलेटर को, जैसे कि इंटरप्रेटर, कंपाइलर और असेंबलर हैं। फिर है फिर हम बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स पे, जो कि है इनमें से कौन सा एक ओपन सोर्स ऑपरेटिंग सिस्टम है। तो ओपन सोर्स ऑपरेटिंग सिस्टम बताना है आपको कौन सा इनमें से, तो विंडोज सेवन, लाइनक्स, विंडोज टेन या फिर इनमें से कोई नहीं। तो ओपन सोर्स ऑपरेटिंग सिस्टम होता है इसमें से लाइनक्स। लाइनक्स क्या है आपका? ओपन सोर्स होता है। ये आपका लिनस टॉरवाल्ड्स के द्वारा लॉन्च किया गया था। लाइनक्स आपका ओपन सोर्स ऑपरेटिंग सिस्टम है। फिर हम बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर सेवन, जो कि है निम्न में से कौन सा एक ग्राफिकल पैकेज है? इनमें से ग्राफिकल पैकेज कौन सा है? Corel Draw, M S Excel, M S Word या फिर इनमें से कोई नहीं। तो वर्ड आपका वर्ड प्रोसेसिंग पैकेज है, एक्सेल आपका स्प्रेडशीट है, जबकि कोरल ड्रा क्या होता है? ग्राफिकल होता है। क्वेश्चन नंबर सेवन का ए नंबर ऑप्शन करेक्ट है। फिर है क्वेश्चन नंबर एट, यदि Computer चालू है और सिस्टम कोई रिस्पांस नहीं दे रहा है, ठीक है, अगर Computer चालू है लेकिन सिस्टम कोई रिस्पांस नहीं दे रहा है तो इसे हम क्या कहेंगे? ए नंबर ऑप्शन है कि डेड हो गया है, बी नंबर ऑप्शन है ऑफ, सी नंबर ऑप्शन है हैंग होना और डी नंबर ऑप्शन है इनसेंसिटिव। तो Computer अगर रिस्पांस नहीं कर रहा है और चालू भी है तो वो उसको हम क्या बोलेंगे कि हैंग कर रहा है। क्वेश्चन नंबर एट का सी नंबर ऑप्शन करेक्ट होगा, हैंग करता है, ठीक है। फिर हम बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर नाइन, पेस्ट की शॉर्ट की क्या होती है? तो पेस्ट बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन है आपका कि पेस्ट की शॉर्टकट की क्या होती है। तो ए नंबर ऑप्शन है control P, B number option है control C, C number option है कंट्रोल वी और डी नंबर ऑप्शन है ऑल्ट वी। तो पेस्ट के लिए होता है कंट्रोल वी, कंट्रोल वी से पेस्ट होता है, कंट्रोल सी से कॉपी होता है और कंट्रोल पी से प्रिंट होता है, ठीक है। चलिए फिर हम बढ़ते हैं इसी के साथ नेक्स्ट क्वेश्चन पे। क्वेश्चन नंबर टेन जो है हमारा, लिब्रे ऑफिस इम्प्रेस का फाइल एक्सटेंशन क्या होता है? लिब्रे ऑफिस इम्प्रेस का फाइल एक्सटेंशन बताना है कि क्या होगा। तो लिब्रे ऑफिस इम्प्रेस का क्या होगा बताइए करेक्ट आंसर। तो O D S, O D I, O D P या फिर ओ डी एस। तो देखिए ओ डी एस स्प्रेडशीट के लिए होता है, जबकि ओ डी पी आपका प्रेजेंटेशन यानी कि लिब्रे ऑफिस इम्प्रेस के लिए क्या होता है, डॉट ओ डी पी। टेन का सी नंबर ऑप्शन करेक्ट होगा, डॉट ओ डी पी आपका इम्प्रेस का होता है। फिर हम बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर इलेवन पर। तो क्वेश्चन नंबर इलेवन है हमारा, वह प्रोग्राम जो ओ एस यानी ऑपरेटिंग सिस्टम को प्रिंटर या फिर वीडियो कार्ड के साथ काम करने की अनुमति देता है उसे क्या कहते हैं? ऐसे प्रोग्राम जो कि ऑपरेटिंग सिस्टम के साथ मिलकर के प्रिंटर या फिर वीडियो कार्ड पर कार्य करने की अनुमति देते हैं उनको किस नाम से जाना जाता है? यूटिलिटी के नाम से, ड्राइवर, एपलेट या फिर सिस्टम कॉल। तो क्या बोलते हैं उसको हम? ड्राइवर बोलते हैं। ड्राइवर होता है प्रिंटर ड्राइवर या फिर डिस्प्ले ड्राइवर या फिर वीडियो कार्ड के लिए ड्राइवर होता है। तो क्वेश्चन नंबर इलेवन का बी नंबर ऑप्शन करेक्ट है। फिर हम पढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व पे, पंक्ति के शुरुआत में जाने के लिए क्या शॉर्टकट की होती है? अगर किसी लाइन के शुरुआत में जाना है, किसी पंक्ति के शुरुआत में जाना है तब के लिए क्या शॉर्टकट की इस्तेमाल की, किया जाता है? ए नंबर ऑप्शन है एंड, बी नंबर ऑप्शन है होम, सी नंबर ऑप्शन है पेज अप और डी नंबर ऑप्शन है शिफ्ट। तो किसी पंक्ति के शुरुआत में जाने के लिए क्या होता है आपका? होम होता है। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व का बी नंबर ऑप्शन करेक्ट होगा, होम ऑप्शन करेक्ट होगा। ट्वेल्व का बी नंबर ऑप्शन जो है होम है।
ये ऑप्शन आपका बिल्कुल करेक्ट होगा। फिर हम बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टीन पर, रिसाइकल बिन में क्या होता है? रिसाइकल बिन जो होता है उसमें क्या होता है? तो A number option deleted files from the hard disk यानी हार्ड डिस्क हार्ड डिस्क के द्वारा डिलीट किए गए फाइल। बी नंबर ऑप्शन है file deleted from USB drive यानी यूएसबी पेन ड्राइव से डिलीट किया गया फाइल। सी नंबर ऑप्शन है कि फाइल डिलीटेड फ्रॉम सीडी यानी सीडी के द्वारा डिलीट किया गया फाइल। और डी नंबर ऑप्शन है ऑल ऑफ the above यानी कि उपरोक्त सभी। तो यहाँ जो है कि हार्ड डिस्क के द्वारा जो फाइल डिलीट की जाती है वही आपकी पहुँचती है रिसाइकल बिन में, बाकी आपका रिसाइकल बिन में नहीं जाता है। तो क्वेश्चन नंबर थर्टीन का ए नंबर ऑप्शन करेक्ट होगा। फिर है क्वेश्चन नंबर फोर्टीन जो कि है Computer के बूट होने पर Computer पर चलने वाला पहला प्रोग्राम कौन सा होता है? यानी Computer जब ऑन होता है तो सबसे पहले कौन सा प्रोग्राम चलता है? System operations, operating system, application software या फिर इनमें से कोई नहीं। तो Computer के बूट होने पर सबसे पहले चलता है ऑपरेटिंग सिस्टम। तो क्वेश्चन नंबर फोर्टीन का बी नंबर ऑप्शन करेक्ट होगा, ऑपरेटिंग सिस्टम सबसे पहले चलने वाला प्रोग्राम होता है। फिर है क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, फाइल एक्सटेंशन का उपयोग किस लिए किया जाता है? फाइल एक्सटेंशन किस लिए इस्तेमाल किए जाते हैं? तो ए नंबर ऑप्शन है कि टू रीनेम अ फाइल यानी किसी फाइल को रीनेम करने के लिए, to secure a file name किसी फाइल के नेम को सिक्योर करने के लिए, या फिर आइडेंटिफाई ए फाइल टाइप यानी फाइल के प्रकार की पहचान करने के लिए, या फिर आइडेंटिफाई ए फाइल नेचर यानी फाइल की प्रकृति की पहचान के लिए। तो क्या होगा? फाइल टाइप की पहचान के लिए फाइल एक्सटेंशन का इस्तेमाल किया जाता है। फिर है क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन जो कि है राइटर में सब स्क्रिप्ट के लिए शॉर्टकट की क्या होती है? सब स्क्रिप्ट करना है तो क्या शॉर्टकट की इस्तेमाल करेंगे? Control shift P, control shift B, control shift A या फिर कंट्रोल शिफ्ट सी। तो सब स्क्रिप्ट में क्या आता है? बी आता है, तो control shift B option correct होगा। सब स्क्रिप्ट के लिए कंट्रोल शिफ्ट प्लस बी का इस्तेमाल किया जाएगा। फिर हम बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर सेवनटीन जो कि है लिब्रे ऑफिस में एग्जिट के लिए शॉर्टकट की क्या होती है? अगर लिब्रे ऑफिस से बाहर आना है, एग्जिट होना है, तब के लिए क्या शॉर्ट की इस्तेमाल की जाएगी? ए नंबर ऑप्शन है control Q, B number option है control W, C number option है कंट्रोल शिफ्ट सी और डी नंबर ऑप्शन है नन, इनमें से कोई नहीं। तो लिब्रे ऑफिस में एग्जिट के लिए क्या शॉर्टकट की होती है? Control Q, control W, control shift C या फिर इनमें से कोई नहीं। तो एग्जिट के लिए क्या होता है? कंट्रोल क्यू होता है। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन का ए नंबर ऑप्शन करेक्ट होगा, कंट्रोल क्यू होता है एग्जिट के लिए शॉर्टकट की। फिर है question number eighteen, LibreOffice Writer में किसी डॉक्यूमेंट का डिफ़ॉल्ट मार्जिन क्या होता है? लिब्रे ऑफिस राइटर में किसी डॉक्यूमेंट का डिफ़ॉल्ट मार्जिन क्या होता है? Zero point five, zero, one point five या फिर वन। तो देखिए डिफ़ॉल्ट मार्जिन कितना होता है आपका? तो वन होता है, कितना होता है? वन। ठीक है, क्वेश्चन नंबर एटीन का डी नंबर ऑप्शन करेक्ट है। फिर है question number nineteen, LibreOffice Writer में बुलेट इंसर्ट करने की शॉर्टकट की क्या होती है? अगर आपको लिब्रे ऑफिस में बुलेट इंसर्ट करना है तो क्या शॉर्टकट की इस्तेमाल करेंगे? Shift plus F twelve, control plus F twelve, F twelve या फिर इनमें से कोई नहीं। तो जो shift A plus F twelve है ना, शिफ्ट प्लस एफ ट्वेल्व का इस्तेमाल LibreOfficeWriter में बुलेट को इंसर्ट करने के लिए किया जाता है। फिर हम बढ़ते हैं इसी के साथ नेक्स्ट क्वेश्चन पर, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी, जो कि है लिब्रे ऑफिस में साइकिल केस ऑप्शन में कौन सा ऑप्शन उपलब्ध होता है। जो लिब्रे ऑफिस अगर आपको साइकिल केस ऑप्शन इस्तेमाल करते हैं तो उसके लिए कौन कौन सा ऑप्शन उपलब्ध होता है, उसमें upper case, lower case, sentence case या फिर ऑल ऑफ द अबव। तो यहाँ पे जो है कि डी नंबर ऑप्शन करेक्ट होगा ऑल ऑफ द अबव, क्योंकि ये सभी ऑप्शन आपके पास उपलब्ध होते हैं। ट्वेंटी का डी नंबर ऑप्शन करेक्ट होगा, all of the above option बिल्कुल करेक्ट है, साइकिल केस में सभी ऑप्शन उपलब्ध होते हैं। फिर है question number twenty one, LibreOffice Writer से फाइल को किस एक्सटेंशन में सेव नहीं कर सकते हैं। यानी जो LibreOfficeWriter है उससे आप किस एक्सटेंशन में फाइल को सेव नहीं कर सकते, डॉट ओ डी टी में या फिर dot D O C X में या फिर डॉट ई एक्स ई में या फिर इनमें से किसी में नहीं। तो देखिए अगर आप LibreOfficeWriter से फाइल सेव करते हैं तो वहाँ पे आपको dot E x E format में सेव करने का ऑप्शन नहीं मिलेगा, बाकी आप ओ डी टी और डी ओ सी एक्स में सेव कर सकते हैं। तो ट्वेंटी वन का सी नंबर ऑप्शन करेक्ट होगा, डॉट ई एक्स ई। फिर है question number twenty two, LibreOffice Calc में अंतिम कॉलम लेवल क्या होता है। ये आपको बताने कि जो कैल्क होता है ना, कैल्क में अंतिम कॉलम का नंबर क्या होता है, A M J, A M A, A L Z या फिर ए एल एक्स। तो क्या होता है कैल्क में जो लास्ट कॉलम होता है उसका नंबर होता है ए एम जे। ठीक है, ट्वेंटी टू का ए नंबर ऑप्शन करेक्ट होगा। ठीक है, ए एम जे ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट है। फिर है question number twenty three, LibreOffice Writer में सुपर स्क्रिप्ट के लिए शॉर्टकट की क्या होती है। सुपर स्क्रिप्ट के लिए शॉर्ट की क्या होती है। ए नंबर ऑप्शन है control shift B, B number option है control alt P, C number option है कंट्रोल शिफ्ट पी और डी नंबर ऑप्शन है ऑल ऑफ द ऑप्शंस. तो LibreOfficeWriter में सुपरस्क्रिप्ट के लिए क्या शॉर्ट की इस्तेमाल होती है, तो सुपरस्क्रिप्ट के लिए होता है control shift P. Question number twenty three का सी नंबर ऑप्शन करेक्ट होगा। फिर हम बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर पर, कैल्क में अधिकतम जूम कितना होता है। कैल्क में अधिकतम जूम कितना होता है, two hundred percent, four hundred percent, five hundred percent या फिर सिक्स हंड्रेड परसेंट। तो अधिकतम जूम होता है आपका फोर हंड्रेड परसेंट। तो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर का बी नंबर ऑप्शन करेक्ट है। चलिए फिर हम बढ़ते हैं इसी के साथ नेक्स्ट क्वेश्चन पर, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव जो कि है LibreOffice Calc में न्यू टेम्पलेट के लिए क्या शॉर्टकट की इस्तेमाल किया जाता है। अगर आपको कैल्क में नया टेम्पलेट इंसर्ट करना है तब के लिए क्या शॉर्टकट की का इस्तेमाल किया जाएगा। तो ए नंबर ऑप्शन है control plus N, बी नंबर ऑप्शन है control shift N, C number option है ऑल्ट प्लस एन और डी नंबर ऑप्शन है ऑल ऑफ द अबव. तो इसमें जो कंट्रोल शिफ्ट एन है ना, कंट्रोल शिफ्ट एन, इसका इस्तेमाल होता है कैल्क में न्यू टेम्पलेट को इंसर्ट करने के लिए। तो क्वेश्चन नंबर 25 का जो बी नंबर ऑप्शन है ये आपका बिल्कुल करेक्ट होगा। तो दोस्तों इस तरह से आज के हमारे 25 क्वेश्चन कंप्लीट हुए। और दोस्तों अगर अभी तक आपने हमारे चैनल Naval IT Studio को सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे आप लोग सब्सक्राइब बटन को क्लिक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन प्रेस कर दें, जिससे जब भी कोई नया वीडियो अपलोड किया जाए उसका नोटिफिकेशन आपको मिल सके और आपसे कोई भी क्लास मिस न हो।